अरे तू यहाँ है, मैं तुझे अंदर ढूंढ रही थी। हाँ, यहाँ खुली हवा में अच्छा लग रहा है रे। उदास लग रही है, क्या हुआ? अरे कल छोटे का कॉल आया था, राखी पर बुला रहा है, लेकिन ये बीमारी लेकर कहाँ जाऊँ? कल डॉक्टर ने फैटी लीवर की प्रॉब्लम बताई। तकलीफ क्या हो रही है तुझे? प्रॉब्लम एक हो तो बताऊँ मैं तुझे। हमेशा जॉइंट पेन, बॉडी पेन, दिन भर थकान रहती है, पूरे बॉडी पर सूजन रहती है। यहाँ पर राइट साइड में भी दर्द होता है और ये दाग देख रही तो बढ़ते ही जा रहे हैं। हमेशा कब्ज रहती है, कभी पेट साफ नहीं होता, कॉन्स्टिपेशन, हर एक प्रॉब्लम से गुजर रही हूँ मैं आजकल। अरे बस इतनी सी बात, डर मत। ये देख फोर्टी प्लस मॉम का वीडियो लगा देती हूँ मैं तुझे। बिल्कुल नेचुरल उपाय है, कोई साइड इफेक्ट नहीं, जल्द से जल्द अच्छी हो जाएगी। चले जाना छोटे के घर राखी पर। फैटी लीवर, लीवर की गंदगी को पंद्रह दिनों में बाहर करने के बिल्कुल आसान से तीन घरेलू उपाय देखेंगे जो हमारे रूटीन में रहकर और कम समय में इसे हम कर सकते हैं। सबसे पहले इसके मेन पांच लक्षण कौन से होते हैं वो देख लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लक्षण, लीवर का फंक्शन अनियंत्रित होता है तो हमारे पूरी बॉडी पर और पैरों में सूजन आने लगती है। इसके साथ ही पेट फूलता है। इसे बेली फैट या मोटापा समझने की गलती नहीं करनी है। इसमें राइट साइड में हमें पेट दर्द भी होता है। सेकेंड लक्षण में हमें दिन भर थकान और कमजोरी से महसूस होने लगती है। इसमें स्किन ड्राई और डल पड़ने लगती है, हेयर फॉल स्टार्ट हो जाता है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल आना स्टार्ट होता है। थर्ड, यूरिन का कलर डार्क होने लगता है, आंखें और नाखून पीले पड़ने लगते हैं, जॉन्डिस के लक्षण नजर आने लगते हैं। फोर्थ, हमारा पूरा डाइजेशन खराब होने लगता है, ठीक से भूख नहीं लगती है, गैस, एसिडिटी, कब्ज की शिकायत हमेशा रहती है। फिफ्थ लक्षण, बुखार नहीं होता है लेकिन फिर भी मुंह का टेस्ट चला जाता है, भूख नहीं लगती है, खाने का मन नहीं करता है। हम जो भी खाना खाते हैं ठीक से डाइजेस्ट नहीं होता है, वो पेट में पड़ता है, सड़ता है और मुंह से दुर्गंधी आती है। ये सारे लक्षण हमारे गलत लाइफस्टाइल के कारण। हम जो भी मैदे की चीज़ें, बर्गर, पिज़्ज़ा, ऑयली स्पाइसी चीज़ें खाते हैं तो ये ठीक से डाइजेस्ट ना होने के कारण इसका सीधा इफेक्ट हमारे लीवर पर लोड आता है। हर एक व्यक्ति में फैटी लीवर की प्रॉब्लम होती है तो हर एक व्यक्ति को लीवर डिटॉक्स करना ज़रूरी होता है। उसके लिए इफेक्टिव तीन उपाय। सबसे फर्स्ट नेचुरल उपाय हम जल्द से जल्द देखते हैं। एक कप पानी लेना है, उसे अच्छे से उबाल लेना है, उसमें हाफ इंच का अदरक का टुकड़ा कूट कर पीस कर ऐड कर देना है। जो अदरक होता है उसमें जिंजरॉल नाम का तत्व पाया जाता है जो सेलुलर डैमेज से बचाता है। पूरे बॉडी पर जो सूजन होती है उसे तुरंत कम करने में हेल्प करता है। अदरक जो होता है वो हमारे लीवर के लिए सुरक्षा कवच का काम करता है। नेक्स्ट हमें दो काली मिर्च लेनी है, उसे भी दरदरा पीसकर ऐड कर देना है। दो पिंच हल्दी मिलाएंगे, घर में पिसी हुई प्योर होनी चाहिए। काली मिर्च और हल्दी दोनों का जो कॉम्बो बनता है वो लीवर डिटॉक्स में बेस्ट वर्क करता है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन में निखार लाता है, चमक लाता है। बॉडी पर जो सूजन होती है उसे तुरंत कम करने में हेल्प करता है, इसके साथ ही डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। इसलिए ये दोनों चीज़ें बेहतरीन वर्क करती है, तो ये हमें ऐड करना मस्ट है। नेक्स्ट हमें पाव टीस्पून मेथी दाना ऐड करना है। मेथी दाना इसलिए ऐड करना है, अगर आप काफ़ी प्रमाण में शराब पी चुके हैं और उसके कारण आपके लीवर का फंक्शन अनियंत्रित हो चुका है तो लीवर के जो भी विषाक्त परिणाम आपके लीवर पर होते हैं उसे कम करने में मेथी दाना इफेक्टिव वर्क करता है, क्योंकि इसमें पॉलीफेनोलिक तत्व पाया जाता है जो आपके लीवर डिटॉक्स करने में और शराब के असर को कम करने में लीवर को हेल्प करता है। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से दो बाफ आने तक उबाल लेना है और फिर बाद में इसे गुनगुना होने के बाद इसे छान लेना है। जब भी आप डिनर करते हैं तो डिनर के वन आवर के बाद इसे आपको सीप सीप करके पीना है। आप अगर 15 डेज तक रेगुलर ये होम रेमेडी यूज़ करते हैं तो आपके लीवर डिटॉक्स करने में इसके बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे ओनली 15 डेज में। सेकेंड उपाय हमें मॉर्निंग में खाली पेट करना है। उसके लिए हमें दो लहसुन की कलियां लेनी है और उसे हमें लोहे के तवे पर ड्राई रोस्ट कर लेना है। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो लीवर डिटॉक्स करने में हेल्प करता है और लीवर को स्ट्रॉन्ग बनाता है। जैसे भी ये एक मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर लेंगे तो इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं और एक गिलास गुनगुने पानी के साथ मॉर्निंग में खाली पेट इसे निगल लेना है। आप चबा भी सकते हैं। थर्ड उपाय काफ़ी टेस्टी है। हमें लंच में एक ग्लास छाछ पीना है, लेकिन इसे आयुर्वेदिक तरीके से बना लेते हैं। छाछ में हमें दो पिंच हींग मिला देना है, काला नमक या सेंधा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करना है। उसमें हमें भुना हुआ काला जीरा जो होता है उसकी पाउडर बनाकर ऐड करनी है हाफ टी स्पून, और इसमें दो काले मिर्च की पाउडर भी ऐड करनी है। तो ये आयुर्वेदिक तरीके से बनके तैयार हो जाता है। ये सारे इंग्रेडिएंट हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करते हैं, गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम को कम करते हैं और इसके साथ ही ये हमारे लीवर डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। इसे अच्छे से छाछ को हमें मिक्स कर लेना है और लंच में अगर आप एवरीडे इसे पीते हैं तो बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे लीवर डिटॉक्स करने में। लीवर डिटॉक्स करने के लिए इफेक्टिव ऐसे तीन उपाय आज हमने देखे। सबसे फर्स्ट उपाय होम रेमेडी जो नाइट में सोने से पहले लेना है। सेकेंड उपाय लहसुन की दो कलियां मॉर्निंग में खाली पेट लेनी है और थर्ड उपाय में हमें टेस्टी सा छाछ पीना है। तीनों उपाय आप करते हैं और लीवर डिटॉक्स करने में, लीवर के फंक्शन को नियंत्रित करने में आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं। तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.